प्यारे भाई और बहनों, जय शुटी, आप सभी को फिर एक बार स्वागत करता हूं इस वीडियो में, ग्रविया इस वीडियो को पूरा देखें और हमारे चानल अभी तक सब्सक्राइब ने कियें, तो सब्सक्राइब कीजिए, तो चलिए शुरू करते हैं। आज हमारे मरंचिंदन के लिए, एवं जिन्दगी के नविनीगरण के लिए, हमने वही भाग चुड़ा है, जहां प्रवी ईसा मसीग, पुनरुधान के बाद, अपने च्रेलों के सामने, तीसरी बाद प्रगड होते हैं। हमें जानने वाला, प्यार करने वाला, संडिक्षन देने वाला, कभी ना त्यागने वाला, और कभी ना चोड़ने वाला प्रवी ईसा मसीग, पुनरुधान के बाद, अपने शिश्यों को ती बेरियस नदी किनारें, दर्शन देते हैं, दिखाई देते हैं। और अपने मचवारे शिश्यों को मचली पकड़ने में चमतकारी तरीके से मदद करते हैं। अभी मैं आप लोगों से एक प्रश्न पूछना चालता हूं, कि एश्यों को कितने शिश्य लोगतें। ग्यान से सुनिए प्रश्ण एग है येशु को कितने शिश्च लोगते एग प्रश्ण मैंने कई बाद क्या थीश्व क्लास में बच्चों को पूचा है और उन्होंने हमेशा उतर दिया है फादर जी येशु को बारा शिश्च लोगते फिर मैं उनको समझाता हूँ कि येशु को बहुत सारे शिश्च लोगते और है और मैं और आप हम सब उनके शिश्चों में से एक है क्योंकि जो भी विक्ति प्रभू को अपने मुक्ति दादा करके मानते हैं उसका अनुकरेंड करते हैं और उनके वचनों की अनुसार जीवन विदाते हैं वे सब प्रभू के शिश्च हैं फिर एक बारा लोग शिश्च नहीं तो कोन हैं उसका नाव क्या है एक बारा लोग प्रेरिद अदवा प्रेशिद लोग हैं प्रभु येश्यू ने विशेश रुव से बारा चेलों को इसलिए चुन लियाता ताकि वे अपने मृत्यू के बाद भी अपने संदेश को आगे ले जा सके लेकिन हमें मालूम है और समाज़ार में हम पढ़ते हैं कि येश्यू के मृत्यू के बाद शिश्यों ने क्या किया उन्होंने सोचा कि प्रभु येश्यू की मृत्यू से सब कुछ खत्व हो गया अब दूसरा कोई उबाई नहीं है जीना है तो अपने पुराने जीवन शैली में पुराने काम में वापस चले जाना है पुराने दंदे शुरू करना है इसलिए शिश्यों के नेदा तोर कर गोशना किया कि मैं मचली पकड़ने चा रहा हूँ तो दूसरे शिश्यों को भी एक बात सही लगी और उन्होंने बोला हम भी तुमारे साथ चलते हैं और वे सब मचली पकड़ने चल पड़े राग भर शिश्यों ने बहुत कोशिश की नाव के हर तरफ उन्होंने चाल डाना लेकिन उन्हें एक भी मचली नहीं मिली और वे निराश होकर लौटे वक्त उन्हें निसहाय अबस्ता में निसहाय परिस्तिरी में उन्हें बीश ये शुआ गए किंदू शिश्य उन्हें नहीं पगचान सहें ये इसा ने उन्हें कहा बच्चों काने को कुछ मि और रात भर जाली डालकर ठके मामरे शिश्यों को एशु ने कहा नाव की दाहिनी ओर जाल डालने और तुम्हें निलेगा उन्होंने जाल डाला और इतनी मचली आफस गई कि वे जाल नहीं निकाल सके हाँ मेरे प्यारे स्रोधावों हम में से हरे एक जन्गो सोचना चागिए कि शिश्य लोग क्यू मचली पकड नहीं पाएं क्यू समुद्र में मचली आ नहीं थे देर सारे मचली आ थे नहीं तो एशु के कहने पर उन्हें कैसे इतने सारे मचली आ मिली फिर क्यूं उन्हें मच्ची पकड़ना नहीं आते थे बे मच्ची पकड़ना अच्ची तरह जानते थे उन्हें बरावर मालूमता कि समुद्र में कहां कैसे और किस प्रगार जाली डालना है क्योंकि येशु के बुलावे के पहले वे लोग इसी से रोजी कमाते थे और अपना पेट भरते थे फिर क्यूं उन्हें एक भी मच्ची नहीं मिले क्यूं वे लोग मच्ची पकड़ना ही पाए प्यारे भाई और वहनों इसका एकी कारण है एकी उत्तर है क्योंकि येशु उनके साथ नहीं थे क्योंकि एशु उनके साथ नहीं थे जब एशु के आवाज को सुनकर जाली डाला तब उन्हें जाल भरके मचलिया मिले हमारी जिन्दगी में भी अगर हम एशु के आवाज को सुनकर जीवन विदाएंगे कारी करेंगे खदम बढ़ाएंगे तो हम जरूर अलभुद कारी देखेंगे कभी कभी हम बोलते हैं शिकायत करते हैं कि कुछ भी काम ठीक नहीं हो रहा है कड़ी महनत करने के बाद भी सफन नहीं हो रहे हैं इतना कोशिश करने के बाब जूद भी कुछ नवकरी नहीं मिलती हैं। इतना बढ़ने के बाद भी परीशा में उतिर नहीं हो रहे हैं। इतना काम और मदद करने के बाब जूद भी कोई हमें प्यार नहीं करते हैं। जिन्दगी के कुछ मोड पर अगर हम ऐसा बोलते हैं, शिकायत करते हैं, तो सोच लीजिएगा क्या येशु मेरे साथ है, क्या येशु हमारे साथ है, प्रभु का वचन है, मेरे अलावा तुम कुछ भी नहीं कर सकते आईए हम प्रभु के वचनों के अनुसर प्रभु के साथ उसका हाग पकड़ते हुए हर कारी करने के लिए कोशिश करें, ताकि हम सब अपने जिन्दगी में सफल बनें, येशु हमारे साथ रहें